हलो चुडेंट्स हम लोग exercise 6.4 पे हैं और यहां कहा रहा है solve the following system of linear equations by Kramer's rule चली देखते हैं question number 18 से क्योंकि पिछले वीडियो में हम लोग question number 17 तक देख लिये थे देखें दिया हुए question x plus y equal to 1 first equation है second equation है x plus z equal to minus 6 और third equation है x minus y minus 2z equal to 3 चली पहले हम लोग d का value निकालते हैं तो d का value हो जाएगा determinant देखिए x का coefficient first column में यहां पर हो जाएगा one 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 y का coefficient one zero minus one z का coefficient zero one minus two ठीक है तो अब इसका determinant value निकालते है r1 k को d तो क्या हो जाएगा आपर one को लेंगे ये रह ये कॉलम हटाएगे इन चारों का determinant value zero one minus का one minus का two फिर minus का one लेते हैं ये रह ये कॉलम हटाते हैं इन चारों का determinant value one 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 minus का two चलिए अब इसे solve करते हैं one into में यहां हो जाएगा minus का zero और plus का one minus one into में हो जाएगा minus का two और फिर यहां पर minus का one तो यहां आ जाएगा one into में one minus one into में minus का three यानि आ जाएगा one plus का three that means यह हो गया four not equal to zero यह zero के एकवल नहीं है चलिए अब हम लों बात करते हैं डीवन के लिए तो डीवन के लिए हम यहां पर लिख सकते हैं देखिए यहां पर इनी सब को लिखेंगे लेकिन first column वाले place पर हम लोग इंस content को ले लेंगे one minus six minus का three one zero minus one बाकी दो अधर column वाले element वही लेंगे zero one minus two यह नहीं करेंगे चलिए देखिए first one को लेंगे यहां पर देखिए one into में minus का zero plus का one फिर minus one into में यहां पर multiply करेंगे तो 12 और minus का three तो यहां हो जाएगा आपका one into में one minus one into में nine यहां nine नहीं हो जाएगा आपका चलिए अब इसके बाद देखते हैं one minus का eight sorry one minus का nine यानि eight हो जाएगा minus का चलिए minus का eight आ जाएगा इसके बाद हो चलिए आप देखते हैं यहां पर यहां पर यह constant ले लेंगे second column वाले लिमेंट यानि की वाई के coefficient के प्लेश में one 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 minus six three और zero one minus two इसको भी expand करते हैं यहां पर one को लेंगे यह रो यह कॉलम हटेंगे इन चारों का डिटर्मिन आपको लिए minus six one three minus का two फिर यह minus one लेते हैं यह रो यह कॉलम हटेंगे यहां पर जाएगा one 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 minus का two चलिए आप इसके बाद देखते हैं क्या हो जाएगा one in two में twelve minus का three minus one in two में minus two minus का one तो यहां से हो जाएगा one in two में nine और minus one in two में minus का three यानि यहाँ पे 9 प्लस का 3 12 हो गया ठीक है चलिए अब हम लोग D3 के लिए चलते हैं यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करेंगे D वाले values को ही लेंगे यहाँ पर लेकिन 3rd column ऐने C3 में यह constant आ जाएगा तो चलिए देखते हैं 1 1 1 1 0-1 और यहाँ हो जाएगा आपका 1-6 3 ठीक है चलिए अब इसके डिटर्मिनान वेलू एक काम करता हूं मैं यहाँ हम लोग R2 को लेके चलते क्योंकि इसमें एक मुझे 0 देखने को बिला है यह माइनस में होता है चलिए अब यहाँ पर यह रो यह कोलम हटाएगा इन चा आपका क्या हो जाएगा यह कोलम हटाएगा इन चारों का डिटर्मिनान मैल 1 1 1-1-1 चलिए आगे देख्थे हैं –1 12 में 3 बलस 1 और –6 यहाँ हो जाएगा –1-1 यहाँ देखीक है क्या हो जाएगा अब हमें x, y, z के value निकालने हैं therefore हम लोग x equal to में लिख सकते है d1 by d y equal to में लिख सकते है d2 by d और z equal to में लिख सकते है d3 by d चलिए तो x equal to में क्या होगा d1 का value क्या आया था उपर देख लेते हैं d1 का value है आपके पास minus 8 और d का value 4 है तो यहां हो जाएगा आपका minus 8 by में 4 y के value क्या हो जाएगा d2 by आपका d यानि की हो जाएगा 12 by 4 और d3 के value यहां पर देख लिजे है minus 16 तो z equal to हो जाएगा यहां पर minus 16 by 4 यह 2 times में, यह 3 times में और यहां पर यह 4 times में तो x का value हो जाएगा minus 2 y के value 3 और z के value minus का 4, समझ गया है question number 19 देखते है 19 नमबर में देखिए, दिया हुआ है यहां पर x plus y plus z equal to में minus का 1 कर देते हैं, यह constant उधर कर देते हैं फिर यहां पर देखिए x plus का by plus का c, z equal to में दिया है minus का d इसको भी दोर कर दिये, और a square x, a square x plus का, b square y plus का c square z equal to में दिया है, minus का d ठीक है, इस भी concept को इधर कर दिया है अब इसके बाद पहले d के value निकालते हैं, तो d equal to में क्या हो जागा, तो d equal to में हो जागा हाँ पर determinant देखिए x का coefficient 1, a a square, y का coefficient 1, b, b square, z का coefficient 1, c, c चले इसका determinant value निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर method apply करते हैं यहाँ पर लिखते हैं c1 के place पर c1 minus c2 और c2 के place पर c2 minus c3 हम लोग पतागर है कि नादिक सादिक 0 लाने के लिए इस सब कर रहे हैं, d equal to में दखिए क्या हो जागा, 0, a minus b और यहाँ हो जागा, a square minus का b square 0, b minus c यहाँ जागा, b square minus का c square यहाँ 1, c, c का square है न जी चलिए, तो अब एक काम करते हैं हाँ पर 0, a minus b a square में है पर minus में plus में हो जागा a minus b into में a plus b फिर देखिए, 0, b minus c यहाँ आजागा, b minus c into में b plus c यहाँ 1, c, c square चलिए, अब इसमें से कॉमन कर सकते हैं, यहाँ लिख सकते हैं टेकिंग आउट टेकिंग आउट a minus b and b minus c from from c1 and c2 c1 and c2 respectively respectively चलिए, देखिए तो यहाँ आजागा, a minus b into में b minus c और फिर देखिए, क्या हो जाएगा 0, 1, a plus b 0, 1, b plus c 1, c, c square चलिए, अब इसको expand कर देते हैं यहाँ पहली सकते हैं expanding along हम लोग क्या कर देते हैं r1 लिखके चल देते हैं a minus b into में b minus c हम लोग सिर्फ 1 को लेंगे देखिए, अब देखिए, यह रोग यह को लोग हट अगे, इन चारों का determined value 1, 1, a plus b, b plus c देखिए क्या आजागा a minus b into में b minus c into, यहाँ पर हो जाएगा b plus c minus का a minus का b तो यहाँ देखिए, आप एक काम कर सकते हैं b से b कर जाएगा तो यहाँ d का value आगया a minus b into में b minus c into में c minus का a यह d का value हुआ अब चलिए हम लोग d1 के लिए चलते हैं इसलिए मैंने equation यह फिर से लिख दिया है अब देखिए d1 की बात करते हैं तो d1 के लिए हम लोग क्या करेंगे जो x के coefficient थे c1 वाले place पर उसको हटा कर d के values में से हम लोग इसको रख देंगे minus 1 minus d minus का d square फिर यहाँ पर y के coefficient और z के coefficient होंगे 1 b b square 1 c c square इतना हम लोग लिख सकते हैं चलिए तो अब हम लोग एक काम करते हैं यहाँ पर लिख देते हैं कि c c2 के place पर c2 minus c3 और c3 के place पर c3 plus का c1 कर देते हैं यह minus minusly square कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है चलिए अब इसके बात देखें क्या हो जागा d1 equal to हो जागा यहाँ पर देखिए c1 वाले element ऐसे रहेगा minus 1 minus d minus का d square और यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है c2 के place पर c2 minus c3 तो 0 b minus c और यहाँ जागा b square minus c square और c3 के place पर c3 plus c1 यहाँ जागा 0 c minus d और c square minus का d square अब चाहें तो इससे रहे सकते है minus 1 minus d minus का d square यहाँ देखें 0 b minus c square में तो एक पर minus में plus में चला जागा b minus c into में b plus c यहाँ 0 c minus d यहाँ पर c minus d और into में c plus d हो जागा चलिए अब इसको बाहर लेते हैं यहाँ पर लिखते हैं taking out taking out b minus c from c2 and c minus d c minus d from c3 तो क्या हो जाएगा b minus c into में c minus d यहाँ देखें minus 1 minus का d minus का d square 0 1 b plus c 0 1 c plus d अब इसको expand कर देते हैं हम लोग r1 k coding तो यहाँ पर लिख देते हैं expanding along r1 expanding along r1 तो यहाँ से क्या जाएगा b minus c into में c minus d into में minus 1 लेंगे यहाँ से देखें यह रहो यह कोलम हटेगा इन चारों का determinant बेल 1 1 b plus c और यहाँ पर c plus d तो हो जाएगा b minus c into में c minus d into में यह minus 1 ऐसे ही रहने देते हैं और into में हो जाएगा c plus d minus का b minus c यहाँ c से c कट जाएगा ठीक है चलिए अब इसके बाद देखी क्या हो यहाँ हो जाएगा अब आपका minus बाहर लगा देते हैं minus b minus c into में c minus d और into में यहाँ पर d minus का b यह किसका वेलू हो गया d1 का वेलू हो गया चलिए अब d2 के लिए यहाँ पर चलते हैं और फिर से हमें equation को देखना होगा यही ना आपके equations हैं तो चलिए अब लोग हमें d2 के लिए बात करेंगे यह तो देखिए x के coefficient 1 a a square y के coefficient के place पर यहाँ पर इन constant को ले ले लेगे minus 1 minus d minus का d a square और यहाँ z के coefficient 1 c c a square इतना लिख सकते हैं इसके लिए एक काम करते हैं पहले यह तो minus 2 निकाल दो minus 2 निकालेते हैं 1 a a square 1 d d a square और यहाँ 1 c c a square बचेगा अब देखिए हम लोग यहाँ पर उप्रेट करते हैं हम लोग यहाँ लिख देते हैं कि c1 के place पर c1 minus का c2 और c2 के place पर c2 minus का c3 करते हैं कोई दिक्कत इसे नहीं नहीं है चलिए देखते हैं क्या होता है तो d2 equal to में यहाँ पर देखिए minus यहाँ पर देखिए 0 हो जागा यहाँ a minus d यहाँ पर a square minus d square यहाँ 0 d minus c d square minus का c square 1 c फिर c square चलिए अब इसके बाद हम लोग एक काम कर सकते हैं minus यहाँ देखो 0 a minus d इसको एक बार minus में एक बार plus में लिख दे a minus d into a plus d यहाँ 0 d minus c यहाँ पर एक बार minus में plus में लिख दे d minus c into में d plus c 1 c c square अब देखिए इसके बाद common हम लोग लेते हैं तो अब इसमें से common ले लेते हैं अब लिखते हैं taking out taking out a minus d from c1 and d minus c from c2 from c2 तो common करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ से लिखें क्या common करने से minus a minus d into में d minus c into में यहाँ पर देखिए determinant of 0, 1 a plus d 0, 1, d plus c यहाँ 1, c, c square अब इसे expand करते हैं तो चलिए अब इसको expand करने पर देखते हैं क्या होता है यहाँ लिखते हैं expanding along आपका r1 minus a minus d into में d minus c into में 1 और into determinant of a यह रहो है 1, 1 a plus d और d plus c minus a minus d into में d minus c into में d plus c minus a minus d यहाँ देखिए d से हमारा d कर जाएगा तेनि कि आजाएगा minus a minus d into में d minus का c into में c minus का a c minus का a इसको थोड़ा क्लियर ली देते है into c minus a ठीक है अब आगे चलते हैं हम लोग d3 के लिए ठीक है d3 के लिए हम लोग यहाँ पर यह equation ले लिए हैं तो d3 equal to में क्या हो जगा determinant of x का coefficient 1 a a square y का coefficient 1 b b square और जेर्गिय कोफीशन के जगा पर जो constant है minus 1 minus d minus का d square यह minus का हम लोग बाहर ले लेते हैं minus बाहर लेने से 1 a a square 1 b b square 1 d d square हो जाएगा अब यहाँ पर देखिए एक काम करते हैं हम लोग c1 के place पर c1 minus का c2 कर देते हैं और c2 के place पर c2 minus का c3 कर देते हैं ठीक है देखिए अब क्या हो जाएगा minus यहाँ देखिए आजएगा 0 a minus b a square minus b square 0 b minus d b square minus का d square 1 d d square ठीक है चलिए अब इसके बात देखते हैं minus यहाँ पर देखिए 0 a minus b square में एक बार minus में एक बार plus में लिख सकते हैं की नहीं बिलकुल लिख सकते हैं 0 b minus d b minus d into में b plus d और यहाँ हो जाएगा 1 d d square चलिए अब इसमें से इसको बाहर ले लेते हैं ठीक है तो यहाँ लिखते हैं taking out taking out a minus b from c1 and b minus d from c2 ठीक है यहाँ करने से देखिए क्या हो जाएगा minus क्या निकलेगा a minus b into में b minus का d तो यहाँ देखिए क्या बचेगा 0 1 a plus b 0 1 b plus d 1 d d square अब इसे expand कर देते हैं r1 के according चलिए देखते हैं इसको expand करने पर क्या होगा लिखते हैं expanding along r तो क्या हो जागे यहाँ पर यह d3 की बात हो रही है minus a minus b into में b minus d into में यहाँ पर 1 लेंगे और यहाँ डिटर्म यह रह यह को लोग हटेगे इन चार्व कर देखिए में 1 1 a plus b और यहाँ b plus d minus a minus b into में b minus d into में यहाँ b plus d minus का a minus का b b से b यहाँ कर जागा d minus a बच जागा तो यहाँ पर आगया d3 के वैलू यहाँ minus a minus b into में b minus d into में d minus का a सभी के वैलू हम निकाल दिया अब x, y, z हमें निकाल ला है ना चलिए तो अब यहाँ पर x, y और z की वैलू को देखते है तो x equal to में क्या हो जागा यहाँ पर d1 by d y equal to में d2 by d और z equal to में d3 by d तो आप लिख सकते हैं x equal to minus का d1 के वैलू हम लोग उपर निकाल चुगे थे b minus c c minus d d minus का b और y में d के वैलू क्या था a minus b b minus c c minus a a ना था जी चाहो तो आप यहाँ पर काट सकते हो b minus c से b minus c को काट सकते हो या फिर इतना भी छोड़ दो के खोई दिखेते हैं आपके बुक में अंसर इतना ही दिया है y equal to में हो जागा d2 by d या उसका d2 का वैलू है a minus d d minus c c minus a और by में minus का है यह minus में था d2 का वैलू है और d का वैलू क्या था a minus b b minus c c minus a तो c minus a से c minus a भी यहाँ पर काट सकते हैं लेकिन आपके बुक में यहीं अंसर दे भी आ है वोई दिक करती है d3 का वैलू क्या था minus का a minus b into में b minus का d और into में यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका b minus d into में d minus का a है ना और by में by में a minus b b minus a b minus c और c minus a a न था जी d का वैलू तो हमने x y z इसमें भी चाहते तो a minus b a minus b काट सकते थे तो आपके बुक में इतना ही अंसर छोड़ दिया तो हम लोग भी यही अंसर छोड़ दे रहे हैं x y z का वैलू हमने निकाल दिया समझ गए तो फिलहाल इस वीडियो में यही तक रहने देते हैं next वीडियो में आगे एक कोशन देखेंगे आपको अमरे तीन चैंलों को सस्क्राइब करणा होगा पहला है part finder classes छपरा part finder classes छपरा दूसरा है आपके पास भारती भवन रवी कांत सर भारती भवन रवी कांत सर और तीसरा चैंल है रवी कांत सर के नम से तीनों को subscribe कर लेंगे और इससे related वीडियो के लिए सीधे description में जाएंगे इससे related notes के लिए google पे जाकर search करेंगे www.ravikant sir.in और यहां जाकर आप सभी classes के notes उनके pdf को download कर सकते हैं पढ़ सकते हैं Instagram और Facebook पे जाके pathfinder classes छपरा को like and follow करना नहीं भूलेंगे Thanks for watching the video comment करके जरूर बताएंगे कि हमारे channels के video आपको कैसे लगते हैं